हाय फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को एक मल्टी प्रोडक्टिव फार्म दिखाने वाला हूँ। मतलब मेरा कहने का मतलब यही है कि वहाँ पर आपको कई तरह की चिड़िया की आपकी फार्मिंग करता हुआ दिखाई देगी। यानी आपकी khaki Campbell से लेके बहुत प्रजातियों की batak उनके वहाँ अवेलेबल है। ये देखिए, ये जो batak का जोन है इसमें Indian Runner भी है, लोकल जो देसी ब्रीड है वो भी है और क्रॉस ब्रीड का भी batak शामिल है। इसके अलावा इन batak के अलावा उनके यहाँ sonali मुर्गियों का भी पालन किया जाता है, साथ ही साथ देसी मुर्गियों का भी पालन किया जाता है। और ख़ास करके हाल ही में इन्होंने RIR chicks भी अपने ही Incubator पर हैच किया है। तो आइए इन सारी चीज़ों को डिटेल्स में देखने के लिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, इस फार्म का सबसे पहला और सबसे शानदार जो अट्रैक्शन है वो है khaki Campbell. यहाँ लगभग 200 khaki Campbell की ducklings है। तो ये जो khaki Campbell है ये लगभग तीन हफ्ते का हो चुका है। तो ये khaki Campbell बहुत दूर से ही लाया गया था, क्योंकि ये पूरा का पूरा ओरिजिनल ब्रीड का khaki Campbell है, इस पर गड़बड़ नहीं है। क्योंकि khaki Campbell के थ्रू लोग बहुत ज़्यादा पैमाने पर दूसरे आपका जो ducks होता है ducks ब्रीड को भी बेच देते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने बहुत नज़दीकी से नोटिस किया, सारे के सारे सही khaki Campbell है। अगर आपको मालूम है कि khaki Campbell का क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स होता है तो आपको वीडियो में आराम से पता चल जाएगा कि ये सब ओरिजिनल khaki Campbell है या नहीं। तो ये है उनका पहला अट्रैक्शन। दोस्तों, अगर कोई भी फार्मर एक पर्पस के लिए अपना batak पालन करना चाहते हैं तो उनके लिए तो अव्वल नंबर का जो batak का ब्रीड है वही है khaki Campbell. ये तो हम सभी को मालूम है, जो लगभग 320 से भी ज़्यादा अंडे देते हैं एक साल में। तो अंडे के लिए khaki Campbell का मुकाबला दूसरा कोई भी ब्रीड नहीं कर सकता। साथ ही मैं यहाँ पर आपको ये भी दिखाऊंगा कि इतने ठंड पर भी उन्होंने अपने चूजे को इस तरह से देखभाल की कि उसका मोर्टेलिटी रेट एकदम कम है, दो या तीन परसेंट की भीतर ही है। तो अभी तो चूजा बड़ा हो चुका है, तो अभी तो मरने का सवाल ही नहीं होता, क्योंकि उन्होंने जीरो साइज का लाया था। मतलब डे वन से लेके अभी तक इन्होंने इतना अच्छा देखभाल की कि उनका चूजा जो है ठंड की वजह से नहीं मरा। ये देखिए, ये है उनका शेड, यहाँ पर ही इन चूजों को रात को रखा जाता है। तो यहाँ पर हवा आने जाने का भी सुविधा नहीं है, यानी ठंड तो बहुत दूर की बात। तो इस तरह से उन्होंने अरेंज किया। ये देखिए, पूरा छोटा साइज का आपका जो उनका शेड है उस पर नीचे बहुत मोटे तरीके से वो जो धान का छिलका होता है उसका यूज़ किया गया। इसके अलावा रोशनी भी वहाँ पर है, यानी गर्मी के लिए। तो ये देखिए पूरा ढक दिया जाता है बिल्कुल इसी तरह, यानी अंदर आपको कहे कहने का बात यही है कि एक Incubator टाइप बना दिया, जिस वजह से उनका जो वो khaki Campbell का चूजा है उसका मोर्टेलिटी इतना कम है, नहीं तो आपका वो पाँच छः परसेंट भी हो सकता था।
तो अभी चलिए मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूँ उनका फार्म का दूसरा अट्रैक्शन, यानी जिसमें कई प्रजातियों का batak शामिल है। तो इनके फार्म पर आपको Indian Runner ब्रीड मिलेगा, यहाँ पर आपका लोकल desi ducks मिलेगा और साथ ही Indian Runner और लोकल desi ducks को आपस में मीटिंग करवाकर क्रॉस ब्रीड भी यहाँ पर उपलब्ध है। तो अगर आपको चाहिए आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। तो ये है छोटा सा गड्ढा जो इन बड़े batak जो दिन भर यहीं पर ही मौज मस्ती करता रहता है। इन्होंने जो वो नेट से आपका बाउंड्री दिया उसके बीचों बीच ये गड्ढा बना दिया। तो ये है शेल्टर जहाँ पर ये बड़े batak जो है रात को रहता है। ये है उनका शेल्टर जो आपके sonali मुर्गियों के साथ ही जुड़ा हुआ है। तो इस शेल्टर भी काफ़ी अच्छी तरह से इन्होंने अरेंज किया है। देखिए नीचे पूरा ब्लॉक कर दिया टीन से ताकि हवा आ जा ना सके, क्योंकि ठंड का मौसम है, ठंडी भी असम में बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है। तो इसीलिए इन्होंने बहुत अच्छे से अपनी batak का देखभाल करते हैं। तो अभी ये देखिए, ये जो है इनका sonali मुर्गियों का जो फार्म है वो है। तो मैं वहाँ पर आपको लेके चलता हूँ, आप खुद ही डायरेक्ट देख लीजिए उनकी sonali मुर्गियों का जो फार्म है वो। तो वो उन sonali मुर्गियों का इनका जो है वो तीसरा अट्रैक्शन है। तो दोस्तों आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि मैंने हाल ही में बहुत सारे sonali मुर्गियों का फार्म विजिट किया था, लेकिन इनके फार्म का जो मुर्गियों का साइज है, आपका डोले सोले है, मसल है, वो देखने लायक है। अब देखिए जो खास करके मेल मुर्गियाँ है उसका जो वजन देखिए, साइज देखिए कितना हट्टा कट्टा कितना बड़ा है। मतलब इनका जो केयर एंड मैनेजमेंट है ना वो पूरा का पूरा साइंटिफिक तरीके से ज़रूर किए होंगे, तभी जाकर इतने कम दिनों पर इतने आपका ताज़ा फला फुला मुर्गियाँ देखने को मिल रहा है। ये देखिए ये कितना हट्टा कट्टा है, कितना बड़ा है। तो आप सभी के जानकारी के लिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि इनका बहुत बड़ा एक खुद का ही Incubator है, वो मैं वीडियो के आखिर में आपको ज़रूर दिखाऊंगा। उसी Incubator पर इन्होंने ये जो sonali मुर्गियों का जो आप झुंड देख रहे हैं, तो इन मुर्गियों को हैच किया था, चूजा निकाला था और उन्हीं चूजों को देखभाल करके आज इतना बड़ा बनाया। तो अगर आपको sonali मुर्गियों के अंडे चाहिए या चूजा चाहिए या बड़ा मुर्गी चाहिए तो आप यकीनन इनसे संपर्क कीजिए, आपको कम प्राइस में ज़रूर मिलेगा। दूसरी जगह से दो चार रुपये कम ही पे मिलेगा और वो साथ ही आपको पूरा का पूरा ओरिजिनल ब्रेड का sonali मुर्गी मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे खास बात ओरिजिनल ब्रेड का जो इतना हट्टा कट्टा होता है, इतना बड़ा साइज का होता है। दोस्तों आज से कुछ दिन पहले एक फार्मर भाई ने मुझे एसएमएस किया था कि sonali मुर्गियाँ कुड़क होती है या नहीं, यानी sonali मुर्गियाँ अपनी अंडे को हैच करती है या नहीं। तो देखिए sonali मुर्गियाँ जो है वो अपने अंडे को हैच नहीं करती, यानी कुड़क नहीं होती। अगर sonali मुर्गियों को अंडे को हैच करना है, चूजे निकलवाना है, तो आपको Incubator की ज़रूरत पड़ेगी, या आप दूसरे जो लोकल ब्रीड की मुर्गियाँ है ये उन मुर्गियों से भी हैच करवा सकते हैं, लेकिन अपने से नहीं करते। तो ये मैं आज आपको बताना चाहता था।
तो इस फार्म पर sonali मुर्गियों के साथ साथ आपके लोकल देसी मुर्गियां भी पाले जाते हैं। तो देसी मुर्गियों का जो अलग से रहने का इंतज़ाम तो हमने नहीं देखा, शायद sonali मुर्गियों के साथ ही रहते होंगे। तो वो आप वीडियो में अच्छे से जांच कर लीजिए कौन सा देसी है कौन सा sonali है। तो अभी मैं इनका फार्म का चौथा और बहुत ही अहम जो अट्रैक्शन है यानी RIR चिक्स यानी रोड आइलैंड रेड चिक्स, तो वो दिखाना चाहता हूँ। वो देखिए, ये है रोड आइलैंड रेड मुर्गियों का चिक्स। दोस्तों अगर आपने किसी से भी पूछा है या गूगल में भी सर्च किया है कि अंडे के लिए अगर आप मुर्गियाँ पालने चाहते हैं तो हमारे इंडिया के एनवायरनमेंट के हिसाब से सबसे अच्छी एग लेइंग मुर्गियों का जो ब्रीड है वो है RIR. तो इन्होंने अंडे कहीं से शायद कलेक्ट किया था और अपने ही Incubator पर हैच करवा के आज देखिए इनका चूजा भी निकल दिए। तो अभी मैं इस फार्म का जो आखिरी अट्रैक्शन है वो दिखाना चाहता हूँ, वो है इनका Incubator. तो इसी Incubator से इन्होंने sonali मुर्गियों को हैच किया, batak को हैच किया, RIR चिक्स को हैच किया। मतलब इनके पास ज़्यादातर चिक्स जो है वो इन्होंने ही हैच किया khaki Campbell को छोड़कर, क्योंकि khaki Campbell का ब्रीड इनके पास नहीं था, वो भी इन्होंने आपके तकरीबन 200 के आसपास चिक्स इन्होंने बहुत दूर से कलेक्ट किया। तो ये है उनका Incubator. अगर आपको अंडे चाहिए, चूजे चाहिए या बड़ा मुर्गी चाहिए या छोटा बत्तख हो या बड़ा बत्तख हो या बत्तख के अंडे चाहिए तो इनका जो वो नंबर है उस नंबर से आप संपर्क कीजिए। और अगर poultryfarming से जुड़ी आपकी किसी भी समस्या हो तो भी आप उनसे संपर्क कीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ और उनको रिक्वेस्ट भी करता हूँ कि जितना जल्दी हो सके आपको रिप्लाई दे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और जो नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।